Hey guys, hope you are doing well. Welcome to AgriSilvi. Today's our topic is weed science. So be attentive, be an optimist. Let's start. Biological control हम कंटिन्यू करते हैं। देखिए, हम बायो हर्बिसाइड पढ़ रहे थे, कुछ बायो हर्बिसाइड उसका कंटेंट क्या है, ये एक और बायो हर्बिसाइड है बायोपोलारिस एंड बायोफॉस। इस बायो पोलारिस में यहाँ पे फंगल स्पोर आपको मिलेगा जो कि जॉनसन ग्रास को कंट्रोल करने के लिए यूज होता है। और बायोफॉस में फर्मेंटेड प्रोडक्ट आपको मिलेगा जिसमें स्ट्रेप्टोमाइसिस नाम का एक बैक्टीरिया है जो कि हमारे वीड को डैमेज करेगा, वीड को मार देगा। एक और बायोलॉजिकल कंट्रोल ऑफ वीड्स देखते हैं इंसेक्ट के द्वारा। ये सारे हम पढ़ रहे थे माइक्रो ऑर्गेनिज्म लाइक पैरासाइट के द्वारा, फंगल स्पोर हो गया, बैक्टीरिया हो गया। अभी देखते हैं इंसेक्ट, कौन सा कौन सा इंसेक्ट हमारे वीड कंट्रोल करने के लिए फायदेमंद रहे। तो फिर इसे बोलते हैं पैराबायोलॉजिकल कंट्रोल, ये आप याद रखेंगे। पहले तो एक एग्जाम्पल के साथ बहुत बड़ा एग्जाम्पल प्रिकली पियर, ओके, अपुंचिया, ये एक बहुत डेंजरस वीड है। इसको कंट्रोल करने के लिए हमारे इंडिया में पहले इंट्रोड्यूस किया गया था डैक्लोफिस एलिकोनिस्कस। ये इंसेक्ट को हमारे इंडिया में इंट्रोड्यूस किया गया था फ्रॉम ब्राजील। ये इंसेक्ट का ऑर्डर है हेमिप्टेरा एंड फैमिली डैक्टियोप्टेरिडे, ओके। एक और एग्जाम्पल फ्रॉम अर्जेंटीना हम एक मॉथ बोरर लाए थे कैक्टोब्लास्टिक कैक्टोरम। ये भी कुछ हद तक इस प्रिकली पियर को कंट्रोल करने में सक्सेस रहा है। और कुछ डेंजरियस वीड के बारे में डिस्कस करते हैं, जैसे कि वाटर हाइसिंथ, आइकोनिया स्पेसिस। आपको सबको पता ही होगा वेस्ट बंगाल में ये इंट्रोड्यूस हुआ था इसका ऑर्नामेंटल पर्पज के लिए। ऑर्नामेंटल horticulture में ये हम डिस्कस कर चुके हैं। ये इतना ज़्यादा फैल गया कि इसको कंट्रोल करना नामुमकिन था, इसीलिए हमको फ्लोरिडा से एक माइट लाना पड़ा जिसको बोलते हैं ऑर्थोगोल्मा टेरिबेंटिस। आप सिर्फ याद रखेंगे ऑर्थो, तो फिर आएगा ऑप्शन में तो आप क्लिक कर सकेंगे। ओके, फ्रॉम फ्लोरिडा, ये एक माइट है। और एक वीविल ऑल्सो हम अर्जेंटीना से लाए थे, सिर्फ याद रखेंगे लियो, नियो, नियोचेटिना। ओके, इसका बहुत सारा स्पेसिस है, आपको सिर्फ नियोचेटिना याद रखना है। ये एक वीविल है, ये भी कंट्रोल करने में सक्सेस रहा है एक अन्य स्पेसिस को। उसके बाद देखते हैं कांग्रेस ग्रास, इसका साइंटिफिक नेम है पार्थेनियम स्पेसिस। ये, ये जो वीड है ये यूएसए में से था, यूएसए में अभी, अभी भी बहुत ज़्यादा है, पर इसको कैसे लाया गया, यूएसए से जो ग्रेन हम आ, आ, मतलब इंपोर्ट किए थे वहीं से ये मिलकर आ गया कांग्रेस ग्रास इंडिया में, और ये बहुत ज़्यादा फैल गया।
ये फर्स्ट रिपोर्टेड हुआ था पुणे महाराष्ट्र में। ओके, महाराष्ट्र के एक फार्मर ने इसको रिपोर्ट किया था कांग्रेस ग्रास को। सो, इसे कंट्रोल करने के लिए हमें एक बीटिल लाना पड़ा मेक्सिको से। आ, इस बीटिल का नाम है जाइग्रोग्रामा बाइकोलर। आप सिर्फ बाइकोलर याद रखेंगे तो काम चल जाएगा। उसके बाद लैंटाना हुई। लैंटाना कैमरा सभी को पता है एक बहुत इन्वेसिव वीड स्पेसीज है। आ, कहीं पे भी ग्रो किया तो फिर उसे वो पूरे के पूरे एरिया को डैमेज कर देता है, पूरे के पूरे एरिया में स्प्रेड कर जाता है, हमारा प्योर क्रॉप डैमेज हो जाता है। इसीलिए एक इंसेक्ट है उसका साइंटिफिक नाम जीनस सेम ही है, लैंटाना है, तो उसे हम इंट्रोड्यूस किए थे इंडिया में। One more weed control that is Salvinia, जिसको आप बोल सकते हैं वाटर फर्न। ये पहले इंट्रोड्यूस हुआ था केरला में। ओके, भेल लेक में आपको पहले दिखा गया था इस साल्विनिया। तो फिर इसे कंट्रोल करने के लिए एक कुरकुलियनिडे फैमिली से एक वीविल लाया गया था ऑस्ट्रेलिया से। आप सिर्फ या, याद रखेंगे साल्विने, देखिए ये साल्विने, ये साल्विने स्पेसीज सेम मिल रहा है, ये जीनस ये स्पेसीज मिल रहा है, जैसे कि लैंटाना कैमरा में मैंने बोला था। तो फिर ये एग्जाम में नहीं पूछा जाएगा क्योंकि जीनस स्पेसीज मिल रहा है ना, तो फिर आप क्लिक कर सकेंगे। Classification of weeds based on relativity. Okay, then हम वीड को क्लासीफाई करते हैं। अभी बायोलॉजिकल कंट्रोल यहाँ से खत्म हो गया, तो फिर कैसे क्लासीफाई करते हैं? पहले तो absolute weed. Okay, absolute weed मतलब एब्सोल्युटली दीज आर वीड्स, मतलब always these are weeds, there is no economic importance for human beings, Cyperus rotundus example. Okay, relative weed, relative weed मतलब, मतलब undesirable crop plant in the main crop field, मतलब रिलेटेड, ओके, रिलेटेड क्रॉप। जैसे कि आप एग्जांपल में ले सकते हैं barley in wheat field. Wheat field में अगर बार्ली आ गया तो फिर बार्ली का तो इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस है, पर वो व्हीट फील्ड में क्या कर रहा है, इसलिए उसको हम बोलेंगे रिलेटिव वीड। देन आता है रॉ वीड। रॉ वीड क्या है? Same species but not same species, मतलब सेम व्हीट या फिर rice, same but variety different. So इसको हम बोलेंगे रॉ वीड। एग्जाम्पल आप देख लीजिए, आपको पता चल जाएगा। A few plants of C three zero six variety in P B W five zero wheat field. हम व्हीट लगाए थे P B W five zero two, but कुछ आ गया सी थ्री जीरो सिक्स, तो ये व्हीट के नाम पे दिया जाता है। Okay, voluntary weed. Voluntary weed मतलब वॉलंटरीली प्रीवियस ईयर, ऐसे आप याद रखेंगे। प्रीवियस ईयर क्या क्रॉप हम लगाए थे उसका कुछ सीड अगर रह गया होगा तो फिर उसको हम बोलेंगे वॉलंटरी वीड। पेस्टिसाइड का रैंकिंग जानते हैं, कहाँ कहाँ पे हमारा पेस्टिसाइड यूज होता है। पहले देखते हैं पेस्टिसाइड कंजम्पशन ऑर्डर। वर्ल्ड में अगर देखा जाए तो फिर सबसे ज़्यादा हर्बिसाइड यूज होता है, देन इंसेक्टिसाइड, देन फंगिसाइड। इससे हमको पता ये चलता है कि वर्ल्ड में वीड एक बिगेस्ट प्रॉब्लम। ओके, और इंडिया की बात करें तो फिर बहुत ज़्यादा इंसेक्टिसाइड हम यूज करते हैं, उसके बाद फंगिसाइड, देन हर्बिसाइड। इंडिया में अगर देखा जाए तो फिर बहुत ज़्यादा इंसेक्ट का प्रॉब्लम।
Then largest pesticide consuming crop in India is cotton, okay, then rice, then vegetables. देखिए यहाँ पे पेस्टिसाइड लिखा गया है, पेस्टिसाइड मतलब पेस्ट को कंट्रोल करने के लिए। पेस्ट मतलब एक थ्रेशोल्ड लिमिट से अगर इंसेक्ट ज़्यादा हो जाता है एक एरिया में, उसे हम पेस्ट बोलते हैं। तो फिर इंसेक्ट एंड पेस्ट में कंफ्यूज नहीं होने। कॉटन में क्यों ज़्यादा यूज होता है पेस्टिसाइड? क्योंकि कॉटन जनरली हमारे जेनेटिक मॉडिफाइड क्रॉप है और जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप में ज़्यादा से ज़्यादा पेस्टिसाइड यूज होता है। Okay, largest consumption of herbicide in wheat followed by rice and tea. Okay, बहुत ज़्यादा हर्बिसाइड, हर्बिसाइड मतलब वीड को कंट्रोल करने के लिए, हर्ब्स को कंट्रोल करने के लिए। तो फिर व्हीट में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम करता है, जनरली फाइलिस माइनोरा, ये सारे बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम करता है व्हीट क्रॉप में। Then rice, then tea. Then classification of herbicide based on chemistry. देखिए यहाँ पे आ, कुछ इंपॉर्टेंट है जिसको आपको याद रखना ही पड़ेगा, जैसे कि एलिफैटिक, डाल्फन, टीसीए, ये एलिफैटिक ग्रुप में आता है। एलिफैटिक मतलब ओपन चेन, ओके, एरोमेटिक मतलब क्लोज चेन, आपको पता ही होगा। देन अमाइड ग्रुप देखिए, अलाक्लोर, ब्यूटाक्लोर, प्रोपानिल, ये आप याद रखेंगे। बाईपिरिडिनम ये बहुत ज़्यादा आता है एग्जाम में, पैराक्वाट, डाइक्वाट, ये बाईपिरिडिनम, ओके। देन आप देखिए ट्राइयाजिन्स, अट्राजिन, सिमाजिन, ये सारे। और टू फोर डी एक बहुत मतलब ये हार्मोन की तरह भी यूज होता है और ये वीडीसाइड की तरह भी काम करता है। इसका ग्रुप है फेनोक्सी एसिड, ओके, ये एक एसिड है ना टू फोर डी। देन और एक को याद रखेंगे आप, ये मोनोयूरन डायूरन, ये फिनाइल यूरिया कैटेगरी में आता है। हर्बिसाइड का कुछ इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी जानते हैं, कौन सा हर्बिसाइड का कौन सा प्रॉपर्टी है जो कि एग्जाम में पूछा जाता है। Glyphosate is a non selective herbicide, okay, and ये ट्रांसलोकेट हर्बिसाइड। देखिए ग्लाइकोफॉस्फेट को अगर आप डालेंगे तो फिर सारे के सारे प्लांट मर जाएंगे, वीड भी मरेगा, हमारा प्लांट भी मरेगा, इसीलिए ये एक नॉन सिलेक्टिव है, मतलब जहाँ पे सिर्फ और सिर्फ वीड है, जो सारे प्लांट को आप मारना चाहते हैं वहीं पर सिर्फ ग्लाइकोफॉस्फेट को यूज कर सकते हैं। उसके बाद सल्फोसल्फोन, ये एक सिस्टमेटिक फोलिएज एप्लीकेशन हर्बिसाइड। देखिए सिस्टमेटिक मतलब ये पूरे के पूरे प्लांट सिस्टम को जाकर प्लांट को डैमेज करेगा, और एक फोलिएज अप्लाइड मतलब यहाँ पे लीफ सरफेस में आपको इसको डालना पड़ेगा, किसको, सल्फोसल्फोन को, okay. Fluchlorine is a volatile in nature, okay, fluchlorine volatile है मतलब इसको डालेंगे ये इफेक्ट के बाद ये उड़कर चला जाएगा सॉइल से, सो, इसीलिए इसको हम पीपीआई की तरह यूज करते हैं। पीपीआई मतलब प्री प्लांट इनकॉर्पोरेशन, प्लांट से पहले हम इसको यूज करते हैं सॉइल में, उस वीड मर जाता है और वोलेटाइल होकर ये चला जाता है, उसके बाद हम प्लांट कर सकेंगे, ओके। Then two four D, two four D, इसका फुल फॉर्म याद रखें, two four dichlorophenoxyacetic acid, okay, important है। Then based on time of application, कहाँ कब हम यूज करना है हर्बिसाइड प्री प्लांट इंक्यूबेशन में पहले बता चुका हूँ। सॉइल अप्लाइड क्या है, यूज याद रखेंगे alachlor and fluchlorine, okay. And foliage applied जो कि लीफ सरफेस में आप डालेंगे ग्लाइकोफॉस्फेट पैराक्वाट। प्री इमरजेंस, देखिए प्री इमरजेंस मतलब, आ, मतलब after sowing but before emergence of crop. क्या होता है ना, क्रॉप के इमरजेंस से पहले हमको डालना पड़ेगा हर्बिसाइड। जैसे कि generally selective herbicide, selective herbicide हम डालते हैं प्री इमरजेंस की तरह, क्योंकि नॉन सिलेक्टिव हम नहीं डाल सकते। अगर नॉन सिलेक्टिव यहाँ पे डाल देंगे तो फिर क्रॉप के साथ साथ वीड, वीड के साथ साथ क्रॉप भी मर जाएगा। इसलिए सिर्फ सिलेक्टिव हम डालेंगे प्री इमरजेंस की तरह। तो फिर पोस्ट इमरजेंस हर्बिसाइड क्या है, जैसे कि आप सभी को पता है प्री इमरजेंस मतलब इमरजेंस से पहले, तो फिर इसलिए सिलेक्टिव हम डालते हैं। पोस्ट इमरजेंस मतलब, आ, क्रॉप होने के बाद, क्रॉप होगा, वीड भी होगा साथ साथ, तो फिर क्या डालेंगे हम, हम डालेंगे फोलिएज, मतलब इसके लीफ में डायरेक्ट डालेंगे, वीड के लीफ में, तो फिर क्या होगा, वीड मर जाएगा। तो इसीलिए पोस्ट इमरजेंस में हम डालते हैं फोलिएज अप्लाइड हर्बिसाइड, जैसे कि two four D, propanil, diquat, okay. Then lay by application, ये एग्जाम में नहीं आता पर जस्ट याद रखेंगे, आफ्टर लास्ट कल्टीवेशन, कल्टीवेशन के बाद आप डालेंगे ले बाय एप्लीकेशन मेथड में, okay. Based on mode of action, herbicide कैसे काम करता है, कंटैक्ट हर्बिसाइड डायरेक्ट कंटैक्ट में आएगा, मतलब वीड के और वीड का काम तमाम, जैसे कि diquat, paraquat. And systemic herbicide क्या होता है, सिस्टम में, प्लांट के सिस्टम में जाएगा, टोटल वीड को मतलब रूट से उखाड़ के फेंक देगा, जैसे कि सॉइल अप्लाइड हर्बिसाइड सिस्टम में जाएगा, रूट की, रूट से, वीड के रूट से वीड के सिस्टम में जाएगा, प्लांट सिस्टम में फिजियोलॉजी को डैमेज करेगा, जैसे कि फ्लूकोरिन हो गया, पेंडीमिथालिन हो गया। फोलिएज अप्लाइड जो कि लीफ को डैमेज करेगा, okay, two four D, triazine, okay. Based on selectivity मैं बता चुका हूँ और एक बार नहीं बोलूंगा, selective herbicide, non selective herbicide क्या होता है। सिलेक्टिव मतलब सिर्फ और सिर्फ यही वाले वीड के लिए, जैसे कि टू फोर डी सिर्फ और सिर्फ ब्रॉड लीफ के लिए, नॉट नैरो लीफ के लिए, ओके। इसी तरह सिलेक्टिव, नॉन सिलेक्टिव कुछ भी हो, वो ब्रॉड लीफ हो, नैरो लीफ हो, क्रॉप हो, वीड हो, सबको डैमेज कर देगा, ग्लाइकोफॉस्फेट, पैराक्वाट। तो फिर नॉन सिलेक्टिव को देख कर डालना चाहिए। देखिए हर्बिसाइड एंड ट्रेड नेम, आप अगर हर्बिसाइड चाहते हैं तो फिर आप जाकर ऐसे, अ, लोकल मार्केट में जाकर हर्बिसाइड एट्राजिन हम मांगेंगे तो फिर वो उसे पता नहीं चलेगा। उसका एक ट्रेड नेम है जहाँ पे ये कमर्शियली मार्केटिंग होता है, तो फिर ट्रेड नेम आपको याद रखना पड़ेगा आज ए AGRICULTURE साइंटिस्ट। देखिए एट्राजिन, एट्रालेक्स, ये आप, आप मांगेंगे, एट्राटेक्स मांगेंगे तो फिर वो एट्राजिन देगा केमिकल कंपाउंड, ओके। जैसे कि ब्यूटाक्लोर आप मांगेंगे मेचेट, ओके। और कुछ इंपॉर्टेंट जैसे याद रखेंगे, टू फोर डी आप नहीं मांग सकते, आप मांगे पड़े, मांगना पड़ेगा प्लांट गार्ड और वीडन। देखिए टू फोर डी इतना ज़्यादा पॉपुलर है कि आप मांगेंगे तो फिर दे देगा, पर वो जो पैकेट में लिखा होगा प्लांट गार्ड और कंपोजिशन में लिखा होगा टू फोर डी, ऐसे सारे के सारे आप याद रखेंगे। ओके, और कुछ इंपॉर्टेंट चीज हमारे हर्बिसाइड और वीडीसाइड के बारे में, जैसे कि एट्राजिन, ये बहुत कॉन्टैक्ट है और सिस्टमेटिक है। जब हम फोलिएज के ऊपर मतलब लीफ के ऊपर डालेंगे तो ये कॉन्टैक्ट की तरह काम करेगा। जब हम सॉइल में डालेंगे वो रूट में चला जाएगा और सिस्टमेटिक तरह काम करेगा। Then metribuzin alachlor are generally soybean herbicide. Soybean में हम डालते हैं मेट्रिसाइड अलाक्लोर एंड वीडीसाइड का मतलब होता है कंट्रोल ऑफ वीड्स, हर्बिसाइड का मतलब होता है कंट्रोल ऑफ हर्ब्स। हर्ब्स मतलब सिर्फ और सिर्फ छोटे वाले पौधे को ये मार देगा और बड़ा वाला सेफ रहेगा। और रेसिडुअल ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि अगर टू फोर डी की बात हम करें फॉर थ्री टू फोर वीक्स इसका रेसिडुअल है, ट्राइआजिन्स का फॉर वन टू टू ईयर मतलब इतने दिनों तक वो रहेगा, वही सॉइल पे रहेगा, वो फोलिएज पे रहेगा, वो फ्रूट में रहेगा। तो फिर ये रेसिडुअल वाला हर्बिसाइड आप डालकर हार्वेस्ट नहीं करेंगे, क्योंकि अगर रेसिडुअल को डाल के हार्वेस्ट करेंगे तो फिर वो शायद एनिमल को आ, आ सकता है, ह्यूमन बींग्स को अफेक्ट कर सकता है ये हर्बिसाइड, ये बहुत पॉइजनस होता है ना, इसीलिए रेसिडुअल के बारे में जानना चाहिए। नॉन रेसिडुअल पैराक्वाट डाइक्वाट, इसका कोई रेसिडुअल नहीं रहता। फैमिली ऑफ सम वीड, वीड को आ, अगर रूट, रूट से उखाड़ के फेंकना है तो फिर उसका फैमिली, उसका फिजियोलॉजी, उसका प्रोपागेशन, ये सारी चीज़ जानना जरूरी है। जैसे कि वीड लैंटाना कैमरा, इसका फैमिली वर्बिनासी है। और Striga species, okay, Striga species जिसका स्कॉर्फोलियासी की फैमिली है। स्ट्रिगा हम आ, एक बार पढ़ चुके हैं, ये एक पार्शियली रूट पैरासाइट है। ओके, कुछ और वीड के बारे में जानते हैं, जैसे कि हो गया आर्जेमोन मेक्सिकाना, ये पेपेवारेसी और एकन्या ग्रामीणी फैमिली से बिलोंग करता है। कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स कुछ हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे, कुछ पार्ट थ्री में, जैसे कि एंगस्ट्रॉम, सभी को पता है एंगस्ट्रॉम क्या होता है, और ten millionth of a metre मतलब एंगस्ट्रॉम मतलब ten to the power minus ten. Okay, ये चीज आप याद रखें और कुछ नहीं। उसके बाद देखते हैं ए वैल्यू। ए वैल्यू एक बार आया था एग्रोनॉमी में, jrf में, सिर्फ आप याद रखेंगे फ्रेंड एंड डीन इसको डिस्कवर किए थे, और ये एक अवेलेबल सॉइल न्यूट्रिएंट है based on fertiliser use. Okay, और इसमें कौन सा कौन सा एलिमेंट हम लेते हैं, phosphorus and sulphur in soil. Then acid forming fertiliser कुछ है, ammonium sulphate, ammonium chloride, anhydrous ammonia and urea. Urea is a acid forming fertiliser, मतलब जब हम इसको ये, ये सारे फर्टिलाइजर को डालेंगे तो सॉइल एसिडिटी रिड्यूस हो जाएगा, सॉइल पीएच रिड्यूस हो जाएगा, एसिडिटी बढ़ जाएगा। ओके।